Hello students, in today's class we are going to learn 4th standard EVS 2 lesson number 9, that is Pratapgad Makes History. Previous lesson में हमने देखा था प्रतापगढ़ के बारे में। अब देखते हैं प्रतापगढ़ में हिस्ट्री किस तरीके से रची जाती है, किस तरह से इतिहास बनता है, किस बारे में वो देखते हैं। आदिल शाह पर्टर्ब्ड। पर्टर्ब्ड का मतलब क्या होता है? नर्वस या घबराया हुआ, बहुत ही टेंस होना, चिंते में है, अभी बहुत चिंता में है, ये टेंशन में है, उसका मतलब होता है पर्टर्ब्ड। कौन? Adil Shah. The court of Adil Shah at Bijapur was passing anxious days. तो इस टाइम पे क्या हो रहा है, अभी जो आदिल शाह का कोर्ट है बीजापुर में, वहाँ पे क्या हो रहा है, बहुत ही लोग टेंशन में है। एंक्शस का मतलब क्या है, बहुत ही वरी हैं, चिंतित हैं उन दिनों। क्यों? क्योंकि उन दिनों शिवाजी का जो एक्सप्लॉइट्स है वो बढ़ता जा रहा है, मतलब शिवाजी एक के बाद एक जीतते जा रहे हैं, इन लोगों को परेशान करके रख दिया है अभी, तो इसके लिए लोग सब परेशान हैं। द सुल्तान समन, जो ये आदिल शाह है, उसने उस वही सुल्तान था, उसने सबको बुलाया। समन का मतलब सबको बुलाया। All his sardars to court to take stock the situation. अब इस सिचुएशन को सॉल्व करने के लिए, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबको बुलाया है, सभी सरदारों को। All the sardars including those known for their exploits and those comparatively unknown attended. तो सभी को, वो भी सरदार इसमें इंक्लूड हैं, सभी को बुलाया है जो बहुत ही एक्सप्लॉइट्स, जो कि हर जगह पे बहुत ही एक्सप्लॉइट करके रखा हुआ है, परेशान सबको करके रखा है, उन सरदारों को भी बुलाया गया। मतलब जो बड़े आ, कह सकते हैं बहुत खुद एक्सप्लॉइट करने वाले हैं, जो कभी अटेंड नहीं, अननोन अटेंडेंट है, मतलब कि उनको कोई जानता भी नहीं उतना ज़्यादा, तो उन लोगों को भी बुलाया गया, सबको बुलाया गया। बड़ी साहिबा एक हैं जो कि डोआगर क्वीन है, वो पर्सनली क्या करती हैं, वो आदिल शाही एडमिनिस्ट्रेशन को देखती हैं, मतलब आदिल शाह के कोर्ट का देखभाल भी, मतलब बाकी चीज़ों का एडमिनिस्ट्रेशन जो भी है, एडमिनिस्ट्रेशन का मतलब कि जो उनका राज्य है उसकी देखभाल भी वो क्वीन करती हैं। तो वो भी वहाँ पे प्रेजेंट हैं उस टाइम पे जब सभी सरदारों को बुलाया गया। The one question before the assembly, एक ही क्वेश्चन है उस असेंबली का। असेंबली का मतलब जो इकट्ठे हुए हैं सब लोग उसको बोलेंगे असेंबली। एक ही जगह पे सब लोग इकट्ठे हुए हैं, बहुत सारे लोग, उसको बोलते हैं असेंबली। क्वेश्चन क्या है, how to bring Shivaji to book and break his revolt. तो यहाँ पे क्वेश्चन एक ही है कि शिवाजी को किस तरीके से, मतलब कि उनका रिवॉल्ट जो विद्रोह है वो कैसे ख़त्म किया जाए, कैसे तोड़ा जाए, ठीक है, किस तरह से उसे ख़त्म किया जाए जो शिवाजी का विद्रोह है, क्योंकि वो विद्रोह कर रहे हैं लोगों का, वो खुद का स्वराज चाह रहे हैं महाराष्ट्र में, महाराष्ट्रियों का स्वराज चाह रहे हैं, कोई उन्हें जो महाराष्ट्रियन पीपल हैं उनको लोग परेशान कर रहे हैं, वो सब ख़त्म करना चाह रहे हैं। ओके, बड़ी साहिबा asked a straight question to her sardar. तो बड़ी साहिबा जो थी डोगर की, उन्होंने एक सिंपल क्वेश्चन पूछा। स्ट्रेट क्वेश्चन का मतलब सीधा एक सवाल पूछा सभी सरदारों को, tell me who is willing to march against Shivaji and put an end to his rebellion. तो उन्होंने पूछा कि मुझे बताओ कि कौन ऐसा है जो शिवाजी के अगेंस्ट मार्च कर सकता है, मतलब अटैक कर सकता है, लड़ सकता है उनसे और उनके रिबेलियन को ख़त्म कर सकता है। रिबेलियन मतलब जितने लोग विद्रोही हैं उनके साथ जो रहते हैं और ये जो भी लोग उनके साथ रह रहे हैं सबको ख़त्म कर कौन कर सकता है, ऐसा कोई है?
The court became silent, सब के सब शांत हैं, कोई बोल नहीं रहा है। Everybody sat quietly in his place and started looking at the next person for who would dare accept the challenge of Shiva fighting Shivaji. तो वो लोग सब शांत बैठे हैं और सब लोग क्या कर रहे हैं, शांति से चुपचाप अपनी प्लेस पे बैठे हैं और एक दूसरे को देखना स्टार्टेड लुकिंग मतलब एक दूसरे को देखना स्टार्ट कर दिए, एक दूसरे का मुंह देख रहे हैं कि कौन ये चैलेंज, ये शर्त कौन एक्सेप्ट करेगा, कौन शिवाजी से फाइट करेगा, क्योंकि सबको पता है शिवाजी बहुत ही ब्रेव हैं और सबको धूल चटा दिए है, मतलब सबको हरा दिया है उन्होंने, जो भी आया लड़ने सबको हरा दिया। Just then a giant of a man came forward and bowed respectfully before the throne. His name was Afzal Khan. तो एक आदमी सामने आता है, एक जायंट मैन मतलब बहुत बड़ा आदमी सामने आता है, एक कदम सामने आता है और वो क्या करता है, थ्रोन के सामने मतलब जो वो क्वीन है उसके सामने रिस्पेक्टफुली वो झुकता है, अदाब करता है इस तरह से जैसे वो लोग मतलब यहाँ पे बाउड करता है। और उसका नाम क्या था, Afzal Khan. The Khan accept the challenge. अब यहाँ पे वो अफजल खान जो आया, ये क्यों आया, क्योंकि उसने एक्सेप्ट किया ये चैलेंज को। The Khan accepted the challenge and picked up the betel leaf from the salver as a mark of acceptance. तो मतलब कि यहाँ पे जो बेटल लीफ का मतलब क्या होता है, पान का पत्ता। तो उसने क्या किया, ये चैलेंज को एक्सेप्ट किया और इस तरीके से रखा हुआ था पान का पत्ता कि जो ये एक्सेप्ट करेगा वो ये पान उठाएगा, मतलब ये उसने वो उठा लिया और ये एक्सेप्ट किया कि मैं लड़ूंगा उससे। शिवाजी, हु इज़ शिवाजी, वो बोलता है शिवाजी कौन है या Shivaji. He said I shall arrest him and bring him here, और in if that it not possible I shall bring his dead body. बोलता है मैं अरेस्ट करके लाऊंगा उसे और अगर ये पॉसिबल नहीं हो सका तो मैं उसकी डेड बॉडी ही लेके आऊँगा यहाँ पे, ठीक है, मतलब चाहे जिंदा या मुर्दा पर मैं लेके आऊँगा। Afzal Khan was one of the mighty sardars at the court of Bijapur. अब यहाँ पे ये जो अफजल खान है ये बहुत ही शक्तिशाली है, शक्तिशाली सरदारों में से एक है बीजापुर के कोर्ट में। His physical prowess and strength were, उसकी जो फिजिकल प्रोसेस मतलब वो देखने में बहुत हट्टा कट्टा लंबा चौड़ा था और उसकी जो ताकत थी, स्ट्रेंथ मतलब ताकत थी, वो कैसी थी, अनबिलीवेबल, बहुत ही मतलब विश्वास, ऐसा कि विश्वास ना हो, इतना ज़्यादा मजबूत और पावरफुल था वो। He could bend a crowbar with his bare hands. वो क्या कर सकता है, वो सिर्फ अपने हाथों से जो बार होता है, रॉड होता है, उसे बेंड कर सकता था, मोड़ सकता था, मतलब इतना स्ट्रांग था वो। He was a past master in achieving his end by an available means. यहाँ पे वो मास्टर रह चुका है, मतलब कि वो बहुत कुछ अचीव किया हुआ है उसने अपनी लाइफ में, मतलब कि बहुत युद्ध वगैरह वो लड़ता है और बहुत कह सकते हैं क्रूअल भी है और बहुत ही ज़्यादा वो ट्रिकी पर्सन है, बहुत चालबाज भी है। This Afzal Khan had accepted the challenge of bringing Shivaji to court dead और अलाइव। तो ये अफजल खान ने एक्सेप्ट कर लिया ये चैलेंज को, शिवाजी को जिंदा अलाइव मीन्स ज़िंदा, डेड मीन्स मुर्दा, ज़िंदा या मुर्दा लेके आने के लिए वो यहाँ पे तैयार हो गया। The court was highly pleased, सब लोग बड़े खुश हो गए। प्लीज्ड का मतलब खुश हो गए। Every day thought that it was the end of Shivaji and that he would be brought to Bijapur either alive or dead. तो यहाँ पे सब लोगों को ये पता चल गया कि अब तो शिवाजी का अंत निश्चित है, अब वो या तो बीजापुर में, बीजापुर में वो लाया जाएगा, या तो जिंदा या तो मुर्दा। ऐसा सब लोग खुश होने लगे सोच सोच के ही, ठीक है, अभी ही, अभी से खुश होने लगे। Afzal Khan left Bijapur in great pomp, बड़ी ही पॉम्प का मतलब बड़ी धूमधाम से वो बीजापुर लेफ्ट करता है अटैक करने के लिए शिवाजी पे। He was accompanied by a huge army fully equipped for battle. वो बहुत सारी आर्मी के साथ, मतलब अपनी आर्मी के साथ, ह्यूज आर्मी, बड़ी बड़ी आर्मी के साथ फुल्ली इक्विप्ड फॉर बैटल, मतलब पूरा एकदम अस्त्र शस्त्र, पूरा एकदम से तलवार वगैरह लेके युद्ध, बैटल मीन्स युद्ध के लिए निकल गया। He was previously the Subedar of Wai for twelve years and knew the country well. तो पहले क्या था, वो वाई का एक प्लेस है, वाई का वो सूबेदार था बारह साल से, तो वो पूरे कंट्री को बहुत अच्छे से जानता है, इसके लिए उसे किसी की ज़रूरत नहीं है, वो किधर से भी अपना रास्ता जहाँ से उसे सही लगेगा वो जाएगा, मतलब पूरा उसे रास्ता पता है हर जगह का। He marched on Maharashtra full of pride and confident of success. उसने महाराष्ट्र पे क्या किया, मार्च कर दिया वहाँ की तरफ, वो चल पड़ा और अटैक कर दिया उधर, और पूरे प्राइड के साथ, पूरे घमंड के साथ, एकदम फुल कॉन्फिडेंस के साथ कि अभी उसे सक्सेस मिलेगा ही। स्वराज इन डेंजर, अभी स्वराज खतरे में है क्योंकि वो निकल पड़ा है इस तरीके से अटैक करने के लिए। At this time Shivaji was at Rajgad, Rajgad में थे। He got the news of Afzal Khan movement, उन्हें पता चल गया इसके मूवमेंट के बारे में, मतलब ये जो एक्टिविटी कर रहा है आगे अटैक करने के लिए। He immediately saw that his Swaraj was in great danger, उन्होंने समझ लिया कि अभी मेरा स्वराज जो मैं चाह रहा हूँ, मेरा जो ड्रीम है, तो बहुत डेंजर में आ गया है। But he did not lose courage, उन्होंने हिम्मत नहीं हारा, हिम्मत नहीं खोया। He knew that the Khan was full of stratagem and had a huge army with him. उन्हें पता था, ही न्यू मतलब उन्हें पता था कि वो जो अफजल खान है वो फुल ऑफ स्ट्रेटजम है, मतलब कि वो बहुत ही छल कपट वाला पर्सन है, बहुत ही रणनीति, बहुत ही आ, मतलब कि राजनीति रणनीति में बहुत ही कुटिल नीति बहुत है उसके अंदर, छल कपट वो सारी चीज़ें उसके अंदर बहुत है, और उसके पास बड़ी सी आर्मी भी है। Shivaji's kingdom was very small in comparison and so was his army. और इस तरीके से अगर शिवाजी देखे तो अभी तो उन्होंने अपना किंगडम बनाना स्टार्ट ही किया ना, थोड़े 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 करके, तो यहाँ पे उनकी किंगडम तो अभी बहुत छोटी है और उनकी आर्मी भी छोटी है। He could see that he could never told hold his own in open battle against the Khan. उन्होंने समझ लिया, उन, वो समझ गए कि वो इस तरीके से अफजल खान से अगर खुल्लम खुल्ला अगर इस तरीके से वो बैटल करे, युद्ध करे, तो यहाँ पे वो सक्सीड नहीं हो पाएंगे ना, क्योंकि वो आर्मी बहुत बड़ी है उसकी और वो बहुत छल कपट वाला इंसान है, छल कपट वाली बुद्धि है उसकी। His only hope was in some strategic move that would take the Khan by surprise. तो यहाँ पे उनके पास अब कुछ ऐसी ही चाल से ही वो क्या कर, कुछ स्ट्रेटजिक मूवमेंट के थ्रू, मतलब कुछ ऐसा प्लान करके, कुछ ऐसा ताकि खान के लिए सरप्राइज हो, ऐसा कि वो कुछ जानता ही ना हो, कुछ ऐसा प्लान करना पड़ेगा, शिवाजी ने सोचा। In consultation with Jijabai and with her blessing Shivaji Maharaj shifted his headquarter from Rajgarh to Pratapgarh. तो जीजाबाई जो उनकी माँ थी उनसे कंसल्ट किया, मतलब सलाह किया, बातचीत की और यहाँ पे उनकी आशीर्वाद लिया और शिवाजी महाराज कहाँ शिफ्ट हो गए, हेडक्वार्टर अपना कहाँ कर लिया, राजगढ़ से वो प्रतापगढ़ चले गए। प्रतापगढ़ क्यों गए याद है आपको? क्योंकि वो बहुत ही फुल मतलब जंगल था और वहाँ पे वाइल्ड लाइफ बहुत थी। अफजल खान काउंटर मूव, वो देखते हैं किस तरह से वो मूवमेंट करता है। When the Khan learn that Shivaji had move, जब उसको पता चला कि शिवाजी, जब अफजल खान को पता चले चला कि शिवाजी मूव कर गए हैं राजगढ़ से Pratapgarh, so he became very angry, बहुत गुस्सा हुआ। He was aware of the difficulties in conquering Pratapgarh. उसे पता था कि प्रतापगढ़ पे तो कॉन्कर करना मतलब विजय पाना, जीत पाना, ये तो बड़ा ही डिफिकल्ट काम है, उसे पता था ये सारी बात। It was surrounded by thick forest and high hills. ये जो प्रतापगढ़ है वो चारों तरफ एकदम हाई हिल्स, बड़ी बड़ी चोटियां हैं पहाड़ की और क्या घना जंगल है। There was no proper approach road to the fort and it was very difficult to move his artillery. तो उन्हें उससे पता था, अफजल खान को पता था कि जो किला है इस पर चढ़ पाना, रोड तो ढंग से है नहीं, वहाँ पे बड़ी बड़ी पहाड़ियाँ हैं, तो उस पर चढ़ना, उस पर आर्टिलरी, अपने आर्टिलरी जो बड़े बड़े गन हैं, तोप हैं, तोपची जो होती हैं, उसे ले जाना बड़ा मुश्किल है। Besides the jungle was full of wild life. और इसके अलावा क्या है, ये सब तो प्रॉब्लम है ही, बड़ी बड़ी पहाड़ियाँ हैं, रास्ते नहीं हैं, जंगल है, उसके अलावा यहाँ पे टाइगर, बेयर एंड लायन सब बहुत भरे पड़े हैं, मार डालेंगे वैसे ही। The Khan initiated many moves in the hope of bringing Shivaji down to the plains. तो यहाँ पे उसने कुछ काम किए, इनिशिएटेड मतलब उसने कुछ मूव्स, कुछ मूवमेंट, कुछ एक्टिविटी उसने सोचा, ऐसा काम किया उसने कि ताकि वो शिवाजी को क्या करे, प्रतापगढ़ से प्लेन एरिया में लाए। प्रतापगढ़ तो पहाड़ी एरिया में है, थोड़ा अब ये प्लेन एरिया में आए, मतलब कि वहाँ पे ताकि वो ईजिली अटैक कर सके। He attack the holy cities of Pandharpur and Tuljapur. अब इसने क्या स्टार्ट करना कर दिया, पंढरपुर जो होली प्लेस मतलब कि देव देवस्थान था, तुलजापुर जहाँ पे देवी माता का मंदिर था, वहाँ पे इसने क्या किया, अटैक किया। होली सिटीज़ जो पवित्र शहर थे वहाँ पे अटैक किया। ही हरास द पीपल, लोगों पे अत्याचार किया उसने। He was hopeful that these tactics would bring Shivaji down to the plains. तो इसने ये सोचा, ये होप, ये होप में था, ये उम्मीद में था कि ये सब जो वो चाल चल रहा है, टैक्टिस मतलब ये जो चाल चल रहा है वो, इससे शिवाजी प्लेन एरिया में आ जाएंगे, मतलब नीचे आ जाएंगे, प्रतापगढ़ से नीचे आ जाएंगे।
But Shivaji prove too clever for him, but यहाँ पे शिवाजी ने प्रूव किया कि वो अफजल खान से भी बहुत क्लेवर हैं, चालाक हैं। प्रूव मतलब ये साबित कर दिया। He refuse to leave Pratapgarh, उन्होंने मना कर दिया प्रतापगढ़ लीव करने के लिए, मतलब छोड़ने के लिए, आए ही नहीं नीचे। Then the Khan change his tactics, तो फिर खान ने चेंज किया अपनी चाल को, टैक्टिक्स मतलब चाल को। In a spirit of apparent friendless friendliness he sent a message to Shivaji. अब उसने क्या चाल चली, उसने एक मैसेज भेजा, मतलब लेटर लिखा, पत्र लिखा मित्रता वाला, ठीक है, कि मैं आपसे मित्रता करना चाहता हूँ शिवाजी आइए। You are like a son to me, पत्र में क्या लिखता है वो लेटर में, तुम मेरे बेटे की तरह हो, सन मतलब बेटे। कम एंड सी मी, आओ और मुझसे मिलो। Return, return our forts and I shall see that Adil Shah makes you a sardar at his court. हमारे जो फोर्ट हैं, किले हैं, वो रिटर्न कर दो, हमें लौटा दो, और मैं देखूंगा, मैं बोलूँगा कि आदिल शाह तुम्हें अपने कोर्ट के सरदार बना देंगे। तुम आओ और हमारे को मुझसे मिलो, तुम मेरे बेटे की तरह हो, मेरे को, अ, हमारे जो फोर्ट तुमने, अ, जीते हैं, जो कब्जा किया है, उसे हमें दे दो, और हम तुम्हें, जो आदिल शाह हैं वो तुम्हें सरदार बना देंगे। टिट फॉर टैट मतलब जैसे को तैसा। Shivaji quickly saw through the Khan's offer, तो उन्होंने खान के ऑफर को देखा, क्विकली मतलब तुरंत देखा उन्होंने। He was taking no chances, वो कोई चांस नहीं लेना चाहते थे। He decided somehow to persuade the Khan to come up to the fort. Persuade का मतलब यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे, अ, उन्होंने ये देखा, जस्ट मिनट, हाँ, तो इन्होंने डिसाइड किया कि खान से मिलते हैं, ठीक है, come up to the fort, इसी किले पे बुलाया जाए प्रतापगढ़ पे। In reply to the Khan मतलब प्रतापगढ़ किले पे ही बुलाया जाए उसको। In reply to Khan's message he said, उन्होंने खान के जो अफजल खान का उसके रिप्लाई में, अ, मैसेज भेजा, उन्होंने भी लेटर लिखा, खान साहब I am guilty of having captured your forts, मैं, अ, अपने आप को गिल्टी मानता हूँ, मैं सॉरी हूँ, मतलब मुझे माफ़ कर दो, मैंने आपके किले को कैप्चर किया, मतलब उसे जीता। I must have your promise of pardon for this, मैं आपसे इसके लिए पार्डन मतलब माफ़ी मांगना चाहता हूँ। Please come and meet me at the foothills of Pratapgarh, please आइए और प्रतापगढ़ के पहाड़ी पे मुझसे मिलिए। I am really afraid of coming down to the plains to meet you, मैं सचमुच में, रियली सचमुच में आपसे अफ्रेड हूँ, डर रहा हूँ नीचे आने में, प्लेन एरिया में मैं आपसे नीचे आने में डर रहा हूँ। This reply of Shivaji pleased Afzal Khan, ये रिप्लाई जो शिवाजी ने किया तो इससे वो जो अफजल खान था बहुत ही खुश हो गया, प्लीज्ड मतलब खुश हो गया। Passing his fingers through his beard he smiled and said this is good news. तो उसने क्या किया, अपने बियर्ड में मतलब अपनी दाढ़ी में इस तरीके से वो हाथ घुमाते हुए मुस्कुराया और बोला ये तो बहुत ही अच्छी खबर है, बहुत ही अच्छी बात है। What can Shivaji do against the mighty Afzal Khan.
तो शिवाजी क्या कर सकता है अफजल खान के अगेंस्ट? शक्तिशाली, माइटी मतलब शक्तिशाली अफजल खान के अगेंस्ट वो क्या कर सकता है Shivaji? He has no guts, उससे हिम्मत ही नहीं है मुझसे लड़ने की, उसमें हिम्मत ही नहीं है मुझसे लड़ने की। I shall myself to go to Pratapgarh and put an end to his life when we meet. मैं खुद जाऊंगा प्रतापगढ़ और वहीं पे उसकी मैं लाइफ का एंड कर दूंगा जब हम मिलेंगे, जब हम मिलेंगे वहीं पे उसे ख़त्म कर दूंगा। So he agree to Shivaji proposal, तो मतलब यहाँ पे वो एग्री कर गया। यहाँ पे शिवाजी ने बोला प्रतापगढ़ आने के, आके मिलने के लिए वहाँ की पहाड़ियों में, वो यहाँ पे उनके प्रपोजल को एग्री कर गया, मतलब सहमत हो गया आने के लिए। The meeting place, the Machi on on Pratapgarh was chosen as as the meeting. तो यहाँ पे जो माची था प्रतापगढ़ का, ठीक है, इस तरीके से जो ऊंची पहाड़ियाँ होती है वहाँ पे, वहीं पे मिलने का प्लान किया गया। ये देखो यहाँ पे ये प्रतापगढ़ का फोर्ट है। A date and time was fixed, एक डेट और टाइम फिक्स किया गया है। It was agreed that each one would be accompanied by a servant and followed by ten bodyguards at a distance. तो यहाँ पे ये बात फिक्स की गई, इस बात पे रजामंदी हुई कि दोनों तरफ से यहाँ पे सर्वेंट भी होंगे साथ में और दस बॉडीगार्ड भी, इनके बॉडीगार्ड भी होंगे, कुछ दूरी पे खड़े रहेंगे। और क्या होगा, एक स्पेशल रोड बनवाया गया इसके लिए, किसके लिए, जो अफजल खान है उसके लिए उस प्रतापगढ़ में रोड बनवाया गया ताकि उसके, उसे आने में सुविधा हो जाए, ठीक है। और एक बिग सामिया, शामियाना मतलब एक बैठका मस्त बनवाया गया मीटिंग के लिए। Every move of Shivaji was marked by great caution. तो यहाँ पे हर एक मूव जो, हर एक एक्टिविटी शिवाजी बहुत ही ग्रेट कॉशन के लिए कर रहे कर रहे थे, मतलब एक रीज़न की वजह से कर रहे थे ताकि वो यहाँ पे आए और सोच समझ के एक एक कदम रख रहे थे। He divided his army into small units. उन्होंने अपने आर्मी को, अपनी सेना को छोटे छोटे यूनिट्स में डिवाइड कर दिए। Each unit was told where to hide and when and how to act. हर जितने भी सेना थे यहाँ पे सबको छोटे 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 टुकड़ों में यहाँ पे डिवाइड कर दिया, यहाँ वहाँ छुपा दिया गया और उनको बोला गया, हाइड किया गया और उन्हें बोला गया, मतलब ये बोल दिया गया कि कब क्या करना है, when and how to act, ये सब उन्हें बता दिया गया था। He took every measure for safety and left nothing to chance. यहाँ पे वो हर काम अपनी सेफ्टी से कर रहे थे और कोई भी चांस यहाँ पे नहीं लेना चाहते थे, कोई भी रिस्क यहाँ पे नहीं लेना चाहते थे। Many of his advertisers, sorry many of his advisers, okay, उनके जो एडवाइज़र थे, जो उन्हें एडवाइस किया करते थे, जो उन्हें सलाह दिया करते थे, वो यहाँ पे ट्राई कर रहे थे, कोशिश कर रहे थे। डिसुएड, डिसुएड का मतलब क्या होता है, यहाँ पे उन्हें स्टॉप करने की कोशिश कर रहे थे, रोकने की कोशिश कर रहे थे, मना कर रहे थे कि अफजल खान से मीटिंग मत करो, वो बहुत ही चालबाज इंसान है। The Khan's word could not be trusted. यहाँ पे वो लोग क्या बोल रहे थे, उनके जो एडवाइजर्स थे, कि वो जो खान है अफजल खान, उसके वर्ड पे, उसकी बातों पे भरोसा नहीं किया जा सकता, ट्रस्ट नहीं किया जा सकता। But Shivaji brushed aside this advice and decided to meet the Khan as arranged. तो यहाँ पे शिवाजी ने उनकी बातों के जो उनकी एडवाइस थी उसको क्या किया, ब्रश असाइड मतलब कि दरकिनार कर दिया, नहीं सुना, जस्ट सुन के निकाल दिया दिमाग से और डिसाइड किया जब जहाँ पे जैसा अरेंज किया गया, गया था टाइम और प्लेस, वहीं पे वो मिलने के लिए रेडी हो गए। बिफोर द मीटिंग, मीटिंग के पहले क्या होता है वो देखते हैं। On the day of the meeting, meeting जिस दिन है उस दिन पे शिवाजी विजिटेड भवानी's टेम्पल। तो वो कहाँ गए, भवानी के टेम्पल में, जहाँ पे वो हर मॉर्निंग जाते थे दर्शन के लिए। Soon after he started putting on his ceremonial clothes, उसके बाद वो अपना सेरेमोनियल क्लोथ्स पहनते हैं। सेरेमोनियल क्लोथ्स मतलब कि जो अपना राजशाही कपड़ा पहनते हैं वो सारी चीज़ें उसको बोलते हैं सेरेमोनियल क्लोथ्स। कहीं पे जाएंगे मिलने के लिए तो अपना जो, अ, उनका क्लोथ्स रहता है वही पहनेंगे ना। He wore his surwar and coat of mail. Over the coat of mail he wore a kurta and a flowing robe. तो वो किस तरीके से फ्लोइंग रोब मतलब एक, अ, कपड़ा पहनते हैं, रोब मतलब एक लंबा सा जो उनका रहता है, ठीक है, वो पहनते हैं। ये देखो ये रोब है, ये जो ये पिंक कलर का इन्होंने पहना है ये है फ्लोइंग रोब ये, ओके। और ये देखो यहाँ पे ये क्या है, कोट ऑफ मेल। पहले ये पहनते हैं नीचे सेफ्टी के लिए, ये मेटल्स का बना होता है, छोटे-छोटे मेटल्स के, और पट्टियाँ उसकी बनी रहती हैं ताकि ये अगर कुछ ये अगर आप इस तरह से खंजर वगैरह इस पर चलाते हैं तो वो लगता नहीं है उससे, ठीक है, बच जाते हैं। ये है वाघ नख, मतलब ये हाथ में पहना जाता है, जो बाघ होता है ना, जो टाइगर होता है उसके जैसा नख है ना, तो इससे किसी का मतलब ये लोहे का बना है तो किसी का पेट भी फाड़ सकता है। ये बिछुआ छोटा सा, अ, नाइफ की तरह है, इतना नुकीला किसी के भी पेट को चीर सकता है। ये दंड पट्टा है थोड़ा सा बड़ा। और ये क्या है, ये है जेरटोप मतलब हेलमेट, ये जो हम देखते हैं युद्ध में सब लोग पहनते हैं। तो इन्होंने क्या किया, शिवाजी ने, शिवाजी ने ये सारी चीज़ें पहनी, लेकिन उसके ऊपर ये सारे कपड़े भी पहन लिए। ये जो पहना इसके नीचे उन्होंने वो जो मेटल का कोट है वो भी पहना हुआ है, इसके नीचे उन्होंने हेलमेट भी पहना हुआ है, पर उसके ऊपर अपनी सारी चीज़ें पहन ली उन्होंने ताकि उसे पता ना चले। तो उन्होंने ये सब पहना। On his head he placed the zero top and tied a mandile around it. तो उन्होंने ये जो ज़ीरो टॉप है मतलब जो हेलमेट भी पहना और इस तरीके से उन्होंने ये जो, अ, पगड़ी है वो भी बांध ली ताकि उसे दिखे ना। And tied a mandile around it. He fitted wagh nakh on to the fingers of his left hand. Left hand में उन्होंने वाघनख भी पहन लिया, वो जो लोहे का था मैंने दिखाया आपको। Hidden inside the left sleeve was a bichhua and he left sleeve मतलब अपने बाएं हाथ के, अ, जो बाँ है, ठीक है, जो स्लीव है, मतलब ये लेफ्ट साइड यहाँ पे, इस साइड में इस हाथ में उन्होंने एक बड़ा सा बि-, मतलब एक बिछुआ मतलब एक ये जो नाइफ था ना, ये वाला बिछुआ, ये भी छुपा लिया उन्होंने, ये वाला ये भी छुपा लिया, ये भी पहन लिया, ये भी, ये भी सब पहन लिया उन्होंने।
Carried the dandpatta in his hand, और उन्होंने अपने हाथ में क्या लिया, एक दंड पट्टा, ये वाला। He was now ready to face the Khan, अब वो अफजल खान से फेस करने के लिए तैयार हैं। All the sardars were waiting outside, सभी सरदार बाहर वेट कर रहे थे। Shivaji turn to them and said, आए वो मुड़े और बोला, friends each one of you must carry out the duties assign to you. तो आप लोगों को जो भी ड्यूटी दिया गया है, जो काम दिया गया है, वो आप सबको जो असाइन किया गया है वो आप सबको कैरी करना है, मतलब पूरा करना है। I am sure the goddess Bhavani, जो देवी माता हैं, जो भवानी माता हैं, वो हमें सफल बनाएंगी। सक्सीड मतलब सफल बनाएंगी। But if things go wrong, मान लीजिए अगर कुछ गलत हो गया, एंड I am killed, और मैं मारा गया, do not lose heart, अपने दिल को मत हारना, मतलब हिम्मत मत हारना, ठीक है, don't lose heart. Install Sambhaji on the gaddi, follow the commands of Maa Saheb. तो उन्होंने बोला कि इंस्टॉल, इंस्टॉल का मतलब यहाँ पे क्या है कि उनका राजाभिषेक कर देना, मतलब पोजीशन पे, मेरे पोजीशन पे, मेरे प्लेस पे किसे रखना, स-, संभाजी को रखना, यहाँ पे गद्दी पे बिठाना, और जो मेरी माँ साहब रहेंगी उनके कमांड्स, उनके ऑर्डर, ऑर्डर जो भी रहेगा, उनकी आज्ञा का पालन करना, उन, मतलब कमांड्स को फॉलो करना। Fight for Swaraj and extend its boundaries, और हमेशा अपने स्वराज के लिए ही फाइट करते रहना और उसकी बाउंड्री को बढ़ाते रहना, एक्सटेंड मतलब बढ़ाते रहना। मेक the subjects happy, जो पीपल रहेंगे, जो जनता रहेगी, जो पब्लिक प्रजा रहेगी, उसे खुश रखना। I shall go now to meet the Khan, अब मुझे, अब मैं जा रहा हूँ, मतलब अब मैं जाऊँगा उससे मिलने, अफजल खान से। He was accompanied by his Vakil Pant ji, अब किसके, उनके साथ में कौन कौन है, अकम्पनीड मतलब उनके साथ साथ में वकील पंत जी, उनके सारे जो सरदार वगैरह हैं, गोपीनाथ एंड टेन बॉडीगार्ड ये भी हैं, इंक्लूडिंग जीवाजी महाला, संभाजी कवजी, एसाजी, येसाजी कंग, कृष्णा जी गायकवाड़, सिद्दी इब्राहिम एंड अदर्स, ये सारे लोग उनके साथ गए शिवाजी के साथ। When Shivaji reached the Shamiana he saw the that the Khan had already arrived. जब वो शामियाना पहुंचे, बैठक में पहुंचे, तो देख रहे हैं कि जो खान है वो पहले ही पहुंच चुका है। He was busy planning his future moves. अब फ्यूचर में मतलब आगे और क्या प्लानिंग करनी है, मतलब वो सब प्लानिंग करके रखा था मारने के लिए शिवाजी को, और आगे का अपना सब प्लानिंग कर रहा है। Standing by his side was an armed soldier, soldier. तो यहाँ पे क्या है, उनके पास में ही एक सोल्जर सिपाही खड़ा है, उसका नाम क्या है, बड़ा सैयद बाय नेम, उसका नाम क्या है, बड़ा सैयद। He was highly skilled in the use of dandpatta. वो दंड पट्टा चलाने में, ये जो हमने तलवार ऊपर में देखा, इसे चलाने में वो बहुत ही स्किल्ड है, मतलब माहिर है ये, ठीक है। तो Shivaji came to the entrance of the shamiana but on seeing Bada Sayyid he stopped and would not proceed further. तो शिवाजी ने जैसे ही इंट्रेंस, मतलब ये शामियाना है, जैसे इंट्रेंस पे पैर रखा वहीं पे रुक गए, स्टॉप्ड हो गए, वो आगे नहीं गए क्योंकि उन्होंने देखा जो बड़ा सैयद है उसे देख के वो वहीं पे रुक गए। The Khan asked Shivaji Vakil why Shivaji stood at the entrance instead of coming in. तो उन्होंने पूछा, अफजल खान ने पूछा वकील से कि शिवाजी इंट्रेंस पे ही क्यों खड़े, मतलब वो बाहर ही क्यों खड़े हैं और अंदर क्यों नहीं आ रहे हैं, शामियाना में क्यों नहीं आ रहे हैं। The Vakil said he is afraid of Bada Sayyid, वो बड़ा सैयद से जो है वो डर रहे हैं। Please ask him to go away, please आप बोलिए कि वो बाहर जाए। Bada Sayyid moved away and Shivaji stepped in. तो बड़ा सैयद जो है वो बाहर चला गया और शिवाजी अंदर एक कदम, मतलब अंदर की तरफ कदम रखे। The Khan got up and said come Shivaji Raje, let's embrace each other as a mark of और आर फ्रेंडशिप. तो वो खान जो है अफजल खान वो आगे बढ़ा और बोला come Shivaji Raje, let us, let us embrace. Embrace का मतलब क्या है यहाँ पे कि फ्रेंडशिप, ठीक है। एम्ब्रेस का मतलब कि गले लगना, गले लगना, ओके, गले मिलना। तो गले मिलने के, आओ गले मिलते हैं और फ्रेंडशिप की एक मतलब फ्रेंडशिप की शुरुआत करते हैं। The struggle with the Khan, अब यहाँ पे किस तरह से स्ट्रगल से आ, मतलब जो अफजल खान है उसे किस तरह से स्ट्रगल स्टार्ट होता है, यहाँ पे झड़प चालू होती है। Shivaji Maharaj cautiously took a step forward and the Khan took him in his embrace. तो यहाँ पे जैसे ही शिवाजी महाराज कॉशियसली मतलब एकदम सचेत हैं, एकदम अलर्ट हैं, ठीक है, एकदम अलर्ट हैं और कदम मतलब आप आगे बढ़ाते हैं वो, जैसे ही एक कदम आगे बढ़ाते हैं, एक एक कदम करके आगे बढ़ा रहे हैं, तो खान उन्हें अपने गले मिलने के लिए आगे बढ़ता है। Compare to the giant Khan Shivaji was short. तो अब शिवाजी के कंपेयर में वो जो था ये बहुत बड़ा था, यहाँ पे देख सकते हो, ये इनके, ये जो शिवाजी इसके सीने तक ही पहुँचेंगे, इतना ये लंबा चौड़ा था, जायंट मतलब एकदम था। He reached only as a as far as the Khan's chest, मतलब यहाँ पे खान के चेस्ट तक ही वो पहुँच पा रहे हैं, मतलब छोटे पड़ रहे हैं उसके आगे। At the same moment the Khan held Shivaji's neck in his iron grip and stabbed his on the side with his dagger. तो यहाँ पे क्या करता है वो, जैसे ही शिवाजी आगे बढ़ते हैं शिवाजी के नेक को, गर्दन को वो क्या करता है अपने आ, मतलब ग्रिप में, अपनी मुट्ठी में इस तरीके से पकड़ लेता है एक हाथ से, स्टैब्ड मतलब एकदम पकड़ लेता है पूरे दम से, और डैगर का मतलब क्या होता है खंजर, सो वो क्या करता है साइड से वो आ, मतलब वो घोंप देता है। It tore apart Shivaji's robe but the coat of mail underneath saved him. तो यहाँ पे जो रोब पहना होता है उन्होंने, ऊपर का जो कपड़ा रहता है वो तो फट जाता है, लेकिन जो उनका मेल रहता है, कोट ऑफ मेल जो नीचे का उन्होंने अंडरनीथ पहना हुआ है वो उन्हें बचा लेता है, मतलब जो उन्होंने पहन के, वो उन्होंने पहन के आए थे ना ऊपर मेटल वाला कपड़ा हमने देखा जो फाइटिंग करने जाते हैं युद्ध में तो पहनते हैं। Shivaji knowing that the Khan was trying to kill him, तो उन्हें पता था कि वो उन्हें मारने की कोशिश करेगा। Quickly thrust the वागनक in the Khan stomach, तो वो क्या करते हैं तुरंत के तुरंत, क्विकली मतलब तुरंत, थ्रस्ट का मतलब क्या है, हमला कर देते हैं धमाके के साथ, मतलब पुश करते हैं वागनक जो पहना होता है हाथ में, किसके पेट में, उसके अफजल खान के पेट में घुसा देते हैं। Drawing out the bichwa with his right hand, और फिर वो क्या करते हैं, एक हाथ से, लेफ्ट हैंड से तो वो क्या करते हैं, वो बाग वागनक को वो इस तरह से हाथ में डालते हैं, उसके पेट में डालते हैं, और एक हाथ से राइट हैंड से वो अपना बिछवा निकालते हैं और क्या करते हैं, he drove it into the Khan stomach, और उसके पेट में घुसा देते हैं। Tore apart his guts, so stomach and tore apart his guts, और यहाँ पे पूरी हिम्मत के साथ क्या करते हैं, उसका पेट को फाड़ देते हैं। The wounded Khan fell down, अब यहाँ पे घायल खान गिर जाता है। खान्स वकील and Krishna ji Bhaskar came forward and attack Shivaji with his sword. तो यहाँ पे जो इसके वकील रहते हैं खान के और कृष्णा, जो वकील कृष्णा जी भास्कर, ये सब आते हैं और अटैक करते हैं शिवाजी पे तलवार के साथ। But Shivaji killed him with one stroke of the patta, तो एक ही पट जो पटदंड लिया रहता है उसी से एक बार मारते हैं, दोनों को तुरंत के तुरंत मार डालते हैं। When Bada Sayyid heard the shouts and noise he rushed into the shamiana. जैसे ही बड़ा सैयद ये सारी चीज़ सुनता है, इतना नॉइज सुनता है और चिल्लाने की ये आवाज़ें सुनता है, वैसे ही वो शामियाना में अंदर आता है। As he was about the strike Shivaji, Jivaji Mahal, Jivaji Mala came between them and kill and killed Bada Sayyid with one stroke. तो क्या होता है, जैसे ही वो आता है यहाँ पे मारने के लिए शिवाजी को, वैसे ही यहाँ पे जो, हाँ देखिए यहाँ पे वो दौड़ के आता है स्ट्राइक करने के लिए शिवाजी के ऊपर, तो वैसे ही शिवाजी माला बीच में आते हैं, शिवाजी के सामने आते हैं और बड़ा सैयद को वो एक ही स्ट्रोक में, एक ही तल, एक ही आ, हमले में मार देते हैं। Because of Jiva Shiva was saved, तो ये कहावत बन जाती है, became a common saying afterwards. उसके बाद एक कहावत बन जाती है कि because of Jiva Shiva was saved, तो जीवा की वजह से शिवाजी बच गए। Sambhaji Kavji displayed great bravery in this conflict. इस कॉन्फ्लिक्ट, इस झगड़े में, ये यहाँ पे जो युद्ध हुआ थोड़ा सा, मतलब यहाँ पे जो हुआ, ये यहाँ पे जो संभाजी थे, संभाजी कावजी ने भी बहुत बहादुरी से यहाँ पे दिखाया, बहुत बहादुरी एंड मीन्स बहादुरी दिखाई, करेज दिखाया। The rout of the Afzal Khan army, rout का मतलब यहाँ पे क्या है, राउट का मतलब यहाँ पे तबाही, रूइन, भगदड़ मच जाती है। भगदड़ मतलब सब लोग भागने लगते हैं यहाँ से वहाँ। दस विद ट्रायम्फ, ट्रायम्फ का मतलब यहाँ पे क्या है, ग्रेट विक्ट्री, अचीवमेंट मिला ना, बहुत ही बड़ी विक्ट्री मिली, जीत मिली शिवाजी को इस किले में। The gun boomed and gave the signal, और क्या यहाँ पे गन को बूम किया जाता है, मतलब कि यहाँ पे सिग्नल दे दिया जाता है कि हम जीत गए। On the instant Shivaji troop came out of their hiding and attack the Khan's army. तो यहाँ पे क्या करते हैं, बंदूक चलाते हैं कि हम जीत गए।
गन बूम किया उन्होंने, तो तेज़ी से सिग्नल दिया, तो जितने भी उनके आर्मी थे छुपे हुए यहाँ वहाँ अटैक करने के लिए, वो सब बाहर आ जाते हैं। The Khan's army was completely unprepared, और यहाँ पे खान की जो आर्मी थी वो तो अनप्रिपेयर्ड थी, यहाँ पे तैयार ही नहीं थी, क्योंकि उसे तो लगा था अफजल खान ही मारेगा, वैसे ही मार देगा वो। तो यहाँ पे वो लोग बिल्कुल भी तैयार नहीं थे for the attack and was caught in a difficult terrain, और एक मुश्किल भरे क्षेत्र में, टेरेन जो यहाँ पे मतलब कि जो यहाँ की टेरिटरी जो एरिया है प्रतापगढ़ का, वो बहुत मुश्किल भरा है, वहाँ पे ये लोग फंस गए। They could not even run away to save their lives, यहाँ पे वो लोग भाग भी नहीं पा रहे थे अच्छे से, उन्हें आइडिया भी नहीं था किधर भागना है, इतना पहाड़िया एरिया, पूरा चारों तरफ जंगल। The Maratha troops chased them in hot pursuit and pursuit and destroyed the whole of the Khan's powerful army. वो लोग क्या करते हैं, जो मराठा ट्रूप होती है, मराठा जो की जो ट्रूप मतलब आर्मी सेना जो होती है, वो उनका पीछा करती है। परसूट का मतलब यहाँ पे क्या है, मतलब पीछा, दूर तक पीछा करती है और पूरे का पूरा जो खान की जो पावरफुल आर्मी होती है सबको डिस्ट्रॉय कर देती है, मतलब ख़त्म कर देती है। Fazal Khan, Afzal Khan son who escaped with great difficulty reached Bijapur. यहाँ पे जो अफजल खान का बेटा था फजल खान, वो बच निकलता है, भाग जाता है, बड़ी मुश्किल से वो भाग के बीजापुर पहुँच जाता है। His account of the disastrous campaign spread gloom over the whole of Bijapur. तो यहाँ पे उसका जो आ, मतलब इतना डिस डिजास्ट्रस रहा, विनाशकारी जो ग्रेट डैमेज हुआ यहाँ पे इस कैंपेन में, वो सब जगह पे जो बीजापुर में, बीजापुर में सब जगह पे आ, क्या फैल जाता है, एक आ, मतलब यहाँ पे शिवाजी के बारे में पूरा ग्लूम फैल जाता है, ठीक है। Shivaji thus humbled the most powerful sardars of Bijapur court. अभी बीजापुर के कोर्ट में यहाँ पे शिवाजी बहुत ही पावरफुल सरदार के रूप में अब जाने जा रहे हैं। सब, सबको पता चल गया कि बहुत ही पावरफुल है। अफजल खान जैसे को मार डाला और पूरी सेना को भी मार डाला। His name, his fame spread everywhere. उनका फेम, उनका नाम सब जगह फैलने लगा, उनका जो ग्लोरी था सब जगह पे फैलने लगा। The songs of his exploits were heard in the hills and valleys of Sahyadri. जो हिल्स थे, पहाड़ियाँ थी, सह्याद्री माउंटेन्स था, सब जगह पे उनके एक्सप्लॉइट्स का किस तरीके से उन्होंने बर्बाद किया दुश्मन सेना को, सब जगह पे उनके बारे में गाना गाया जाने लगा, फोक सॉन्ग सब लोग गाने लगे, उनके बारे में कहानियाँ कहने लगे। इस तरीके से उनकी वाहवाही चारों तरफ फैलने लगी धीरे धीरे। तो यहाँ पे हमारा ये लेसन ख़त्म होता है। नेक्स्ट वीडियो में देखिए हम देखेंगे नेक्स्ट लेसन। तो आप ज़रूर वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। आप सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, ठीक है, सब्सक्राइब करिए ताकि आपको सारे वीडियो, हाँ, और आप बेल आइकन जरूर प्रेस करिए। उससे क्या होगा, बेल आइकन प्रेस करोगे तो ऑल का ऑप्शन क्लिक करना, उससे ये होगा कि जब मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा।